Asha ke moti channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको मखाना खाने के फायदे बताने जा रही हूँ। मखाना एक हल्का फुल्का स्नैक्स है जिसे हम सूखे मेवों में शामिल करते हैं। अगर इसे नियमित तौर पर सही तरीके से अपनी डाइट में शामिल किया जाए तो इसके अनगिनत सेहत लाभ पाए जा सकते हैं। अगर आप जल्द से जल्द मधुमेह को खत्म करना चाहते हैं और सेहत के अन्य लाभ पाना चाहते हैं तो सुबह खाली पेट चार मखाने खाएं। इनका सेवन कुछ दिनों तक लगातार करें। आप मखाने के चार दानों का सेवन करके शुगर से हमेशा के लिए निजात पा सकते हैं। इसके सेवन से शरीर में इंसुलिन बनने लगता है और शुगर की मात्रा कम हो जाती है। फिर धीरे धीरे शुगर रोग भी खत्म हो जाता है। मखाना केवल शुगर के मरीज के लिए ही नहीं बल्कि हार्ट अटैक जैसी गंभीर बीमारियों में भी फायदेमंद है। इनके सेवन से दिल स्वस्थ रहता है और पाचन क्रिया भी दुरुस्त रहती है। मखाने के सेवन से तनाव दूर होता है और अनिद्रा की समस्या भी दूर रहती है। रात को सोने से पहले दूध के साथ मखानों का सेवन करें, खुद फर्क महसूस करें। मखाने में कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है। इनका सेवन जोड़ों में दर्द, गठिया जैसे मरीजों के लिए काफी फायदेमंद साबित होता है। मखाना एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है जो सभी आयु वर्ग के लोगों को आसानी से पच जाता है। इसके अलावा फुल मखाने में एस्ट्रिंजेंट गुण भी होते हैं जिससे यह दस्त में राहत देता है और भूख में सुधार करने के लिए मददगार है। किडनी को मजबूत बनाने और ब्लड को बेहतर रखने के लिए मखानों का नियमित सेवन करें। मखाने कमल के बीजों की लाही है। मखाना को देवताओं का भोजन कहा गया है। पूजा एवं हवन में भी यह काम आता है। इसे ऑर्गेनिक हर्बल भी कहते हैं क्योंकि यह बिना किसी रासायनिक खाद या कीटनाशी के उपयोग में उगाया जाता है। मखाना के सेवन से तनाव कम होता है, नींद अच्छी आती है। रात में सोते समय दूध के साथ मखाने का सेवन करने से नींद न आने की समस्या दूर हो जाती है। इसके अलावा मखानों का नियमित सेवन करने से शरीर की कमजोरी दूर होती है, हमारा शरीर सेहतमंद रहता है। मखाने में मौजूद प्रोटीन के कारण यह मसल बनाने और फिट रखने में मदद करता है। मखाने में कैलोरी, वसा और सोडियम कम होती है, इसलिए इसे किसी भी वक्त खाया जा सकता है। यही नहीं, इसे खाने से पेट भी जल्दी भरता है, जिससे भूख कम लगती है। ब्लड प्रेशर की शिकायत वाले जरूर खाएं। इसमें कम सोडियम होता है, लेकिन पोटेशियम और मैग्नीशियम इसमें अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इसमें कैल्शियम पाया जाता है जो आपकी हड्डी और दांत के लिए फायदेमंद है। जो लोग अपना वजन कम करना चाहते हैं उनके लिए मखाना किसी वरदान से कम नहीं है। इसमें वसा नहीं होती है, साथ ही इसे खाने से पेट भी भर जाता है तो भूख भी कम लगती है। मखाना एक एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होने के कारण सभी आयु वर्ग के लोग द्वारा आसानी से पच जाता है। मखाना एंटी एजिंग के साथ एंटीऑक्सीडेंट से भी भरपूर होता है जो उम्र को रोकने में सहायता करता है, जिस वजह से आप लंबे समय तक जवां बने रहते हैं। झुर्रियां और बालों को सफेद होना भी मखाने से कम हो जाते हैं। गर्भवती महिलाओं के लिए अच्छा और प्रेगनेंसी के बाद कमजोरी महसूस करने वाली महिलाओं को मखाना खाना चाहिए। अगर आप कॉफी पीने की लत लगी हुई है और आप उससे छुटकारा पाना चाहते हैं तो मखाना खाएं। मखाना में कोई स्वाद नहीं होता, इसलिए आप इसे बनाते वक्त इसमें नमक डाल सकते हैं। आप इसे हल्की आंच पर घी के साथ भूनकर नमक डालकर खा सकते हैं। मखाने की तासीर ठंडी होती है, इसे गर्मियों और सर्दियों दोनों मौसम में खाया जा सकता है, पर इसका सेवन अधिक मात्रा में ना करें। मखाना खीर, मशरूम के साथ मलाईदार जैसे व्यंजनों में भी एक घटक के रूप में उपयोग किया जा सकता है। अगर आपके जोड़ों में दर्द है तो मखाने का सेवन करने से आपको दर्द में राहत मिल सकती है। मखाने में प्रोटीन काफी अधिक मात्रा में मौजूद होता है। जो लोग अपने दैनिक आहार में प्रोटीन का सेवन अच्छे से नहीं कर पाते, उनके लिए मखानों का उपयोग करना लाभदायक हो सकता है। यदि आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है तो मखाने का सेवन करना आपके लिए फायदेमंद हो सकता है, इसलिए आप मखाना जरूर खाएं। प्रतिदिन मखाने का 25 ग्राम सेवन करने से शरीर निरोग रहता है।